जी असलाम चूप्ट यह हमारे मैंज़र है अरशियद साहब यह सुबह से थोड़े उदास से हैं तो आज इनसे पूछते हैं कि इनकी आप वी ती आज क्यूं यह कर रहे आ में हल्छलागै बड़े हसमुक हैं आज पूछते हैं कि ये क्यों थोड़ा उदास है जी अर्शे साथ बताएं स्लाव अले को हुआ ये कि कर राद में मैंने अमोमन हम लोग रात में वीडियो देखते हैं टिक टॉक वगरा पे मैं देख रहा था तो एक बंदे ने जो है वो कुछ बोला कि आप मुनाफिक हैं अगर आप फजर की नमाज नहीं पढ़ते तो ऐसी वीडियो जब आती है ना तो आदमी बगा देता है मैंने भी बगा दिया लेकिन उसने बोला था कि ये हदीथ है तो वो दिमाग में मेरे टक कर गया कि मैं फजर की नमाज नहीं पढ़ता तो मैं मुनाफिक हूँ वो अतनी सी बात मेरे को टक कर दी फिर मैंने वीडियो तो भगा दी अब मुझे वो वीडियो नहीं मिली कहा है किधर है मुझे नहीं पता, मैंने लाइक भी नहीं किया उस वीडियो को शैतान ऐसा करने को आपको बोलता है हटाओ इस सब चीज़ को, गाना वाना देखू लेकिन वो बात मुझे टक कर गई फिर मैंने सर्च किया कहां हदीस नहीं तो मैं जब सर्च किया तो मुझे सही बुखारी में मिला सही हदीस मुस्लिम में मिला मेरे को उसमें पता चला, उसमें मैं याद करूं तो शायद तेरा सो तेरा सो बेरासी नंबर की हदीस है सही मुस्लिम की और कोई 7439 है बुखारी शरीफ की बुखारी शरीफ में भी है और उसमें सही मुस्लिम में भी है कि हुदू ससम्ने फर्माया कि जो लोग मतलब मुनाफिक है उन पर फजर की नमाज और एशा की नमाज भारी होती है तो मेरी ये सुबह से ये आज नहीं 15 साल से मेरी ये रूटीन थी कि हम ट्यूटी पे 8 बजे 7 बजे आते हैं तो एक गंटा पहले अलाम लगा के उड़ते हैं नमाज पढ़ते हैं 15 साल से मैंने कभी फजर की नमाज नहीं पढ़े मैं बुदा फिर फिर मैंने रात में जो है प्रात में अल्ला से बात की कि अल्ला मुझे कल सुबह फजर की नमाज में उठा रहे न मैं अलाम नहीं लगाऊंगा मेरा वही अलाम रहेगा 7 बजेगा अल्ला ताला ने मेरी दूआ सुदी फजर में नहीं तालजूर में उठा दिया मैंने अल्ला का शुक्र अदा किया तालजूर की नमाज पढ़ी फजर की नमाज पढ़ी लेकीं बड़ी खुशी हुई जब मैं मस्यद में गया मैं देखा कि दो सफ लोग खड़े हुए नमाज पढ़ रहे हैं मैं अकेला था क्या मैं अकेला था जो सोता था और पंदरा साल से पढ़ता हूं नमाज पांच वर्ट की पढ़ता हूं लेकिन जमाद के साथ नहीं क्या अल्ला मुझे माफ करेगा बंदरा साल एक दिन भी फजिर की नमाज ना पड़ी बस यहीं बात है जिसने हमें बनाया खाना खिलाता है उसके ओडर को हम नहीं सुनते वह जब बुलाता है हम नहीं सुनते यह कंपनिया जिसमें हम काम करते हैं यह टाइम पर बुलाती है हम काइम पर आते हैं इनकी सुनते हैं जिनको हमने 2-3 साल काम करके छोड़ देना है दूसरे के पास जाना है उनसे डर के उनके टाइम पर हम आते हैं अल्ला के टाइम पे नहीं आते हैं तो हम मुनाफिक ही हुए हैं ना तो बस मुझे अल्ला माफ कर दे और और क्या बोलूं नहीं बोला जा रहा कुछ भी तो यहीं बात है चलें यह आपने अर्षद साब का सुना है इनको हर अल्ला जब भी किसी को हिदायत देता है तो वह एक क्लिक होता है जिसमें उसकी वह पूरी जिंदगी जो नहीं बदल जाती है तो आज यह सुबह ते बड़े उदास्ते तो मैंने पूछा यह क्यों ऐसे हैं तो फिर उन्होंने आज अपनी यह आप बीती बताईए तो आल्ला ताला इनको भी जो इन्होंने सोचा है जो इन्होंने आज की है इस पे इनको गामजन रखे और हम सब को पांच वक्त का नमाजी बनाएं और सब पे अपना रहम करें और सब को अपने हिवाज़ जो एमान में रखे जी आमीन